अपने बिजनेस कारोबार को बढ़ाने के लिए Hindustani Reporter की इस ईमेल एड्रेस पर संपर्क करें। दुनिया और देश से खबरें कोरोना वायरस की। कोरोना के चलते मुंबई की लाइफलाइन में अब नहीं कर पाएंगे आम यात्री यात्रा। मैं rafique kamdar, Hindustani reporter में आपका स्वागत है। कोरोना वायरस के पूरी दुनिया में फैलाव के चलते हम लगातार आपको एक ही खबर में पूरा अपडेट देने की ये कोशिश कर रहे हैं। लगातार हमारा अपडेट आप तक पहुंच रहा है। आज के अपडेट में हम आपको बता रहे हैं कि पूरी दुनिया में अब तक दो लाख सत्तानवे हजार छह सौ पैंतीस लोग कोरोना वायरस से बाधित हो चुके हैं, जिनमें बारह हजार आठ सौ इकतीस मौतें हो चुकी हैं। सबसे ज्यादा मौतें इटली में हुई है, चाइना को पीछे छोड़ते हुए, चीन को पीछे छोड़ते हुए इटली का मौतों का आंकड़ा अब चार हजार आठ सौ पच्चीस पर पहुंच चुका है। सबसे बड़ी दुखद बात यह है कि शनिवार के दिन, अकेले शनिवार के दिन यानी इक्कीस मार्च को इटली में एक ही दिन में सात सौ तिरानवे मौतें कोरोना वायरस के कारण हुई है। अब बात करते हैं हम भारत की। भारत में भी अब कोरोना वायरस थोड़ा फैलते ही जा रहा है, तेजी से फैल रहा है। तीन सौ पंद्रह केसेस अब तक सामने आ चुकी हैं, जिनमें महाराष्ट्र की चौसठ केसेस है, आंध्र प्रदेश की तीन, छत्तीसगढ़ एक, दिल्ली छब्बीस, गुजरात सात, हरियाणा सत्रह, हिमाचल प्रदेश दो, कर्नाटक पंद्रह, केरला चालीस, मध्य प्रदेश चार, उड़ीसा दो, पुडुचेरी एक, पंजाब तेरह, राजस्थान सत्रह, तमिलनाडु तीन, तेलंगाना इक्कीस, चंडीगढ़ एक, जम्मू कश्मीर चार, लद्दाख तेरह, उत्तर प्रदेश चौबीस, उत्तराखंड तीन, पश्चिम बंगाल तीन। इस प्रकार भारत के इन तमाम राज्यों में कोरोना वायरस के ये मरीज हैं। देश में अब बाईस मार्च को जनता कर्फ्यू लगेगा, जिसके चलते ये माना जा रहा है कि चेन टूटने में ये जनता कर्फ्यू काफी मदद करेगा और इससे कोरोना वायरस से लड़ने के लिए जो है एक नया बल और नई स्फूर्ति भी मिलेगी। अब हम बात करते हैं विदेशों में फंसे हुए भारतीयों की। सबसे पहले हम वीडियो आपको बता रहे हैं, मलेशिया एयरपोर्ट से ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल किया गया है। तीन सौ के करीब करीब भारतीय जो पिछले तीन से चार दिनों से मलेशिया एयरपोर्ट पर फंसे पड़े हैं, इनके पास पैसे भी खत्म हो चुके हैं, टिकट खरीदने के लिए भी पैसे नहीं है और खाने पीने का सामान लेने के लिए भी पैसे नहीं है। क्या कह रहे हैं ये लोग, इनके प्रतिनिधि कर रहे हैं जो सरदार जी, वो क्या कह रहे हैं, सुनिए उनकी अपनी जुबानी।
नमस्कार जी, मैं अमरजीत सिंह मलेशिया के कुआलालंपुर एयरपोर्ट से बोल रहा हूँ। यहाँ पे हमारे पास कम से कम तीन सौ के करीब इंडियन भारतीय जितने भी हैं वो सारे फंसे हुए हैं। इसमें साउथ इंडियन हैं, पंजाबी हैं, लगभग सारे इंडिया से हैं। और जो फंसे हुए हैं, हम पिछले तीन दिन से यहाँ फंसे हुए हैं। हमने दो या तीन बार टिकटें खरीदी हैं। अब हम लोगों के पास पैसे भी ख़त्म हैं और खाने के पैसे भी बिल्कुल नहीं हैं। हम लोग इतने परेशान हैं। कल से हमें ना तो किसी एम्बेसी ने कांटेक्ट किया है और ना ही हमने एम्बेसी में कई बार कॉल किया है, कोई भी यहाँ पे फ़ोन नहीं उठा रहा। उसके अलावा हमने सोशल मीडिया पे बहुत सी वीडियो डाली है, हमने News Channel वालों को भी भेजा है, लेकिन हमारी कोई भी news का कोई असर नहीं हुआ। आज मैं आपको बता दूं, ये दुनिया के कितने ही देशों से यहाँ पे लोग आते हैं जाते हैं, किसी एक भी देश का आदमी यहाँ पे फंसा हुआ नहीं है। किसी भी एक देश, किसी भी, सिर्फ इंडियन, सिर्फ इंडियन फंसे हुए हैं।
On are only are Indians.
अगर आप तक, प्रशासन तक, हमारी इंडियन गवर्नमेंट तक आवाज़ पहुंच रही है तो आपके अलावा हमें कोई यहाँ से निकालने वाला नहीं है। प्लीज़ हमें यहाँ से निकालिए। छोटे छोटे बच्चे हैं और आप, हम बातें करते हैं, पाकिस्तान का एक भी नागरिक यहाँ पे नहीं फंसा हुआ है। वो छोटी कंट्री है, वो सबसे हमसे बहुत कमजोर है, उनका एक भी नागरिक नहीं फंसा, लेकिन हम लोग फंसे हुए हैं। हमें आज यहाँ पे शर्म महसूस हो रही है। हमें जल्दी से जल्दी निकाला जाए। कब निकालेंगे? जब हम लोगों को भी कोरोना वायरस हो जाएगा, या हम लोग भी मर जाएंगे, या हम लोगों को यहाँ से आप जिंदा निकालेंगे। प्लीज हमारी बात सुनिए, ध्यान से सुनिए। ये बच्चे भी हैं यहाँ पे, बूढ़े भी हैं, और हमारे ये एम पी से आए हुए हैं, कुछ पंजाब से हैं, और बहुत सी उधर आप, मैं कैमरा वालों को रिक्वेस्ट करूंगा उधर दिखाइए, बहुत से बहुत से ऐसे लोग फंसे हैं जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं।
ਅੱਗੇ ਵੀ ਦਿਖਾ ਗਿਆ, ਉੱਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਵੀ ਜਿਹਦੇ ਵੇਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆ।
ये देखो छोटे छोटे बच्चे।
भाई हमारा वीडियो बोलो तो सही पहले। ऐसे
बतलाइए आप कहाँ से हो मैडम, बतलाइए आप कहाँ से हो?
गुजराती में।
नहीं, हिंदी बोलो।
हाँ, हम लास्ट तीन दिन से एयरपोर्ट पे सोए हुए हैं, हमारी कोई मदद नहीं कर रहा है। इंडियन एम्बेसी हमको कोई जवाब नहीं दे रहा है। हम यहीं पे है और हमारे पास ना यहाँ नहाने की सुविधा है, कोई सुविधा नहीं है। अगर कल हम।
वहीं अब अगली खबर हम आपको पश्चिम बंगाल से बता रहे हैं। पश्चिम बंगाल में जहां अब तक कोरोना वायरस के तीन ही मरीज पाए गए, मगर यहां कोलकाता की दमदम जेल है, सेंट्रल जेल है ये, यहां पर कैदियों ने प्रशासन से पंगा ले लिया है। कैदियों का कहना है कि कोरोना वायरस के फैलने के चलते उन्हें बेल मिलना चाहिए और जो सजायाफ्ता कैदी है उन्हें फरलो लीव देना चाहिए, पैरोल देना चाहिए। इसी बात को लेकर के इक्कीस मार्च शनिवार के दिन जेल में कैदियों और प्रशासन के बीच भिड़ंत हो गई। यह भिड़ंत इतनी भयानक थी कि बाहर की पुलिस को जेल में बुलाना पड़ा और बाहर की पुलिस ने अंदर टीयर गैस यानी आंसू गैस के गोले दागे हैं। बहरहाल जैसे तैसे प्रशासन ने इस पर नियंत्रण पा लिया। जेल के बाहर से लिया गया वीडियो है, अंदर कैसे आंसू गैस का धुआं निकल रहा है और कैसी आवाजें आ रही है वो इस वीडियो से आपको साफ पता चलेगा।
শোনো একটু।
उसके बाद हम फिर लौट कर आते हैं मुंबई में। मुंबई में आपको बता दें सबसे बड़ी खबर है कि ट्रेनें, लोकल ट्रेनें जो है अब अत्यावश्यक सेवाओं के जो सरकारी कर्मचारी हैं और मेडिकल फील्ड में काम करने वाले जो लोग हैं, इन्हें पहचान पत्र के जरिए ही लोकल में अब प्रवेश दिया जाएगा। इनके अलावा किसी भी आम यात्री को लोकल ट्रेन में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, चाहे वेस्टर्न लोकल ट्रेन हो, चाहे सेंट्रल लोकल ट्रेन हो या हार्बर लोकल ट्रेन हो। तीनों रूट की लोकल ट्रेनों पर आम यात्रियों के लिए अब लोकल ट्रेनों पर पाबंदी लगा दी गई है और किसी भी तरह का कोई भी व्यक्ति, आम व्यक्ति लोकल ट्रेन से यात्रा नहीं कर पाएगा। इस तरह के आदेश कोकण डिविजनल कमिश्नर शिवाजीराव दौंड ने जारी कर दिए हैं और हर रेलवे स्टेशन पर, लोकल के हर रेलवे स्टेशन पर एंट्रेंस पर, प्रवेश द्वार पर ही पुलिस की एक टीम मौजूद रहेगी जो पहचान पत्र देखने के बाद ही अंदर प्रवेश देगी। उसके बाद ही यात्री स्टेशन परिसर में प्रवेश कर पाएगा या प्लेटफॉर्म पर वो जा पाएगा। तो जिसमें आपको बता दें अत्यावश्यक सेवाएं यानी इमरजेंसी सर्विसेज या इसेंशियल सर्विसेज कहिए, इनमें काम करने वाले सरकारी नौकर अधिकारी और मेडिकल फील्ड में काम करने वाले लोग ही अब यात्रा कर सकेंगे लोकल ट्रेन से। इसके बाद हम आपको एक वीडियो बता रहे हैं। ये दंपत्ति है, नव दंपत्ति, इन्होंने शादी कर ली इक्कीस मार्च को। इनकी शादी होनी थी बाईस मार्च के दिन रविवार को, जिस दिन देश के पी एम नरेंद्र मोदी ने जनता कर्फ्यू का ऐलान किया है। इस नव दंपत्ति का नाम रुपेश जाधव और प्रियंका जाधव है। आपको बता दें, आप वीडियो देख करके चौंक जाएंगे कि शादी के बंधन में बंधने के दौरान भी इन दोनों ने मास्क पहना, एक दूसरे को मास्क पहनाया और मास्क पहनने से पहले हैंड सैनिटाइजेशन से अपने हाथ भी इन्होंने साफ किए। तो किस तरह से कोरोना का प्रभाव है लोगों के दिलो दिमाग पर, ये इससे साबित होता है।
वीस सेकंद. कोरोनापासून वाचा. हा, आधी वरती. हे घे. कसं काय? हे बाहेर आहे, हे आत आहे. हे आत. मी बांधतो ते तुला.
हा ग, थांब ना जरा, न्यूज वाले एलेवन news
चला फोटो काढा, फोटो पाठवतो मी.
झालं झालं ते झालं.
ते पण गेलं.
यादगार साठी.
हे आणि आता हा फोटो काढ, हा खरंच टाकतो मी आता ह्याच्यामध्ये.
अरे व्हिडिओ टाका की.
एक सेकंड.
अब हम आपको बता रहे हैं कि कोरोना के चलते मुंबई में जितनी पाबंदियां एपिडेमिक एक्ट के तहत लाई जा रही है सरकार द्वारा, रोजगार बंद किए जा रहे हैं, जिसके चलते अब लोगों का सफर शुरू हो रहा है अपने गांव की तरफ जाने के लिए। किस तरह से मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज स्टेशन पर बाहर की अपने गांव की गाड़ियां पकड़ने के लिए हावड़ा एक्सप्रेस हो या अन्य कोई दूर की जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन, मेल ट्रेन हो, ये पकड़ने के लिए भीड़ हो रही है, वो देखिए। लोकमान्य तिलक टर्मिनस पर किस तरह से भीड़ हो रही है वो देखिए कि कैसे लोग स्टेशनों पर भीड़ कर रहे हैं और कोरोना वायरस के डर से अब मुंबई में न रहते हुए गांव जाने के लिए तत्पर हो रहे हैं। तो ये पूरा घटनाक्रम जो है बता रहा है, जैसे लोकल अब बंद हो रही है आम आदमियों के लिए, आम लोगों के लिए, तो कुल मिलाकर के ऐसा लग रहा है कि धीरे धीरे कंप्लीट लॉकडाउन की ओर कोरोना वायरस महाराष्ट्र को ले जा रहा है। भारत पूरा लॉकडाउन होगा नहीं होगा वो तो आने वाले दिनों में ही पता चलेगा। मरीजों की संख्या बढ़ रही है और खास करके महाराष्ट्र में बढ़ रही है। लोकल ट्रेन बंद होने से और मरीजों की संख्या बढ़ने से अब लॉकडाउन शायद महाराष्ट्र की चार सिटियों में जैसा किया गया है वैसा सब जगह करना पड़ेगा और सरकार वैसे कदम शायद उठा भी सकती है।
ये देख ले भाई, आज का वीडियो है बम्बई मेल, हावड़ा बम्बई मेल, ए सी का ये हालत है।
तीन नंबर बॉम्बे गया पावर, तीन नंबर सेंट्रल सेंट्रल सेंट्रल।
दुनिया, देश और महाराष्ट्र के अलावा कोरोना वायरस से संबंधित घटनाक्रम की महत्वपूर्ण जानकारी देने वाली थी आज की ये हमारी खबर। जल्दी हाजिर होंगे हम अपनी अगली खबर के साथ।